artificial intelligence यानी कि कृत्रिम बुद्धिमत्ता एक ऐसी technology है जो आज के समय में हर एक क्षेत्र में अपना प्रभाव डाल रही है, चाहे वो फिल्म मेकिंग हो या ई कॉमर्स, ग्राफिक्स डिजाइनिंग हो या कंटेंट राइटिंग, स्कूल से लेकर सोशल मीडिया, चाहे वो कार चलाना हो या कार को बनाना, मिलिट्री से लेकर पॉलिटिक्स, हर एक क्षेत्र में artificial intelligence के आने से हमारा काम और आसान हो गया है। पिछले कुछ सालों में हर एक क्षेत्र में इसका उपयोग ज्यादा हो जाने से कुछ लोग ऐसा कह रहे हैं कि हमें इसके विकास की गति को कम करना चाहिए। आने वाले भविष्य में एआई शांति लाएगा या विनाश, आइए देखते हैं इस वीडियो में।
Should we automate away all the jobs?
Every technological revolution leads to job change, and this will be no exception.
The danger of A I is much greater than the, the, the danger of nuclear warheads by a lot.
The machines taking over is a threat for everybody, it's a threat for the Chinese and for the Americans and for the Europeans, just like a global nuclear war was.
Artificial intelligence एक technology है जो कंप्यूटर को ऐसी शक्ति प्रदान करती है जो हमारे मानव बुद्धिमत्ता की तरह काम कर सकती है। इसमें कंप्यूटर को ताकत मिलती है समझने की और सीखने की। एआई का काम करने का मूल तत्व machine learning है। machine learning के द्वारा कंप्यूटर को डेटा को सीखने और समझने की क्षमता मिलती है। जैसे कि हम अपने मोबाइल फोन में फोटो खींचते हैं और उसे खुद से शब्दों में लिखते हैं, तो वह कंप्यूटर उस डेटा से सीखता है कि इस फोटो में क्या है। इस डेटा से सीखने के तरीके को neural network कहा जाता है। इसमें वह नेटवर्क हमारे मस्तिष्क की तरह काम करता है और उस डेटा से सीखता है और निर्णय लेने की क्षमता को विकसित करता है। artificial intelligence कोई नई technology नहीं है, ये तो आपकी इमेजिनेशन से भी ज्यादा पुरानी है। एआई की शुरुआत तभी हो गई थी जब उन्नीस सौ तैंतालीस में वॉरेन मैकलॉज और वॉल्टर पिट्स ने आर्टिफिशियल न्यूरॉन्स का जिक्र किया। पर artificial intelligence इस शब्द का पहली बार उपयोग जॉन मैकर्थी ने उन्नीस सौ छप्पन में डार्टमाउथ कॉन्फ्रेंस में किया था, जहां से इस शब्द का जन्म हुआ। उसके बाद उन्नीस सौ साठ में जनरल मोटर्स ने असेंबली लाइन में यूज होने वाले रोबोट्स बनाए। उसके बाद उन्नीस सौ इकसठ में एलिजा नाम का पहला chatbot बना। जैसे आज हम सिरी और एलेक्सा का यूज करते हैं, वैसे ही उस समय का वो पहला chatbot था। फिर उन्नीस सौ बहत्तर में जापान में पहला ह्यूमनॉइड रोबोट बनाया गया जिसका नाम था वेबॉट वन। उन्नीस सौ नब्बे में artificial intelligence और इंटरनेट का संबंध मजबूत हुआ। और उसके बाद उन्नीस सौ सत्तानवे में आई बी एम के ब्लू डीप ने world chess champion Garry Kasparov को हराया और ऐसा करने वाला पहला मशीन बना। दो हज़ार के बाद एआई का उपयोग सारे बिजनेसेस में होने लगा, Facebook, ट्विटर, नेटफ्लिक्स, हर जगह। उसके बाद दो हज़ार ग्यारह में आई बी एम के वॉटसन ने कॉम्प्लेक्स क्वेश्चन सॉल्व करके जियोपार्डी गेम को जीता। एआई के क्षेत्र में इतनी शोध होने के बाद लोगों ने इस पर तब ध्यान देना शुरू किया जब नवंबर दो हज़ार बाईस में chatgpt three point five को सार्वजनिक रूप से उपलब्ध किया गया। chatgpt openai के द्वारा बनाया गया एक लार्ज लैंग्वेज मॉडल है जो इंसानों के बात करने के तरीके को समझता है। इसका जवाब देने का तरीका बिल्कुल इंसानों की तरह है और इतना सटीक और बढ़िया है कि कई कंपनीज ने तो इसे कॉपी भी कर लिया। चलिए अब बात करते हैं कि artificial intelligence को रोजमर्रा की जिंदगी में यूज करने के फायदे क्या है। सबसे पहला है इंक्रीज एफिशिएंसी।
ए आई इंसानों के काम करने की क्षमता को बढ़ाने में मदद करता है, जिससे इंसान छोटे छोटे काम जल्दी पूरे कर सके। दूसरा है lower human error rates. A I ने काम में होने वाली गलतियों को काफी कम कर दिया है, क्योंकि कोई मशीन इंसान की तुलना में काफी कम गलतियां करती है। तीसरा है डेटा एनालिसिस। ए आई डेटा को गहराई से एनालिसिस करने में मदद करता है, जिससे हमें सटीक सूचना प्राप्त हो सके। इसका उपयोग हम बिजनेस के क्षेत्र में कर सकते हैं ताकि बिजनेस को ग्रो किया जा सके। Perform repetitive jobs. हम इंसानों के कई काम तो ऐसे होते हैं जो हम रोज रोज करने पड़ते हैं, जैसे कि ईमेल का रिप्लाई देना, बर्थडे विश करना। हम ऐसे काम artificial intelligence की मदद से आसानी से कर सकते हैं। आखिरी है फास्टर डिसीजन। ए आई किसी भी इंसान की तुलना में कुछ ज्यादा ही तेजी से निर्णय ले सकता है, जिससे हमारे काफी समय का बचाव होता है। अब बात करते हैं कि ए आई को यूज करने के नुकसान क्या है। पहला है हाई कॉस्ट। ए आई के डिवाइसेस को बनाने में कुछ ज्यादा ही पैसे खर्च होते हैं। इसके हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर दोनों की प्राइस कुछ ज्यादा ही है, इसलिए ए आई के टूल्स कुछ ज्यादा ही महंगे होते हैं। दूसरा है नो क्रिएटिविटी। इंसानों के पास ए आई से ज्यादा क्रिएटिविटी होती है। ए आई उतना ही काम करेगा जितना उसको आदेश दिया गया है, यानी वो अपने दिमाग का ज्यादा यूज नहीं कर सकता है किसी भी काम को करने के लिए। तीसरा है अनएम्प्लॉयमेंट। इस technology ने बेरोजगारी को काफी बढ़ा दिया है, क्योंकि इस technology से सभी कार्य ऑटोमेटिक मशीनों द्वारा किए जाते हैं, जिसके कारण लेबर वर्कर्स की जरूरत नहीं पड़ती। चौथा है कि इसने इंसानों को आलसी बना दिया है। छोटे छोटे काम मशीन कर रही है, इसकी वजह से इंसान काफी आलसी हो गया है। आखिरी इमोशनलेस यानी कि भावहीन। ए आई में इंसानों की तरह कोई इमोशंस नहीं होते। अब बात करते हैं कि हम ए आई का सही तरीके से कैसे उपयोग कर सकते हैं। ए आई का उपयोग हम शिक्षा क्षेत्र में कर सकते हैं ताकि बेहतर शिक्षा लोगों तक पहुंचा सके। इसके द्वारा टीचर आसानी से किसी भी बच्चे को कंप्यूटर में एनिमेशन और ग्राफिक्स दिखाकर पढ़ा सकता है। इससे टीचर का टाइम भी बचता है। इस technology का उपयोग ई कॉमर्स यानी कि ऑनलाइन शॉपिंग में किया जा सकता है। इसका इस्तेमाल अमेज़न जैसी कंपनी करती है, जिससे कस्टमर को प्रोडक्ट का साइज, कलर और ब्रांड पता चलता है। इसकी मदद से एप्स और वेबसाइट में chatbot का निर्माण किया जाता है। chatbot सीधे कस्टमर से बात कर सकता है। इसका इस्तेमाल लाइफस्टाइल को एडवांस और मॉडर्न बनाने में किया जा सकता है, जैसे कि हम स्मार्ट डिवाइसेस का यूज करके अपने पूरे घर को ऑटोमेट कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल ह्यूमन रिसोर्सेज को कम करने के लिए भी किया जाता है, ताकि प्रोडक्ट का प्रोडक्शन ज्यादा मात्रा में किया जा सके और मनुष्य चौबीस घंटे किसी भी काम को नहीं कर सकता, लेकिन ए आई की डिजिटल डिवाइस और मशीन चौबीस घंटे काम करने की क्षमता रखते हैं। इसका इस्तेमाल स्वास्थ्य क्षेत्र में किया जा सकता है। ए आई डिवाइसेस का इस्तेमाल आज के समय में छोटे बड़े हॉस्पिटल में किया जाता है। इसका इस्तेमाल से मरीज की बीमारी का पता लगाया जाता है और बीमारी को ठीक किया जाता है। इसका प्रयोग खेत में मिट्टी और फसलों की क्वालिटी को चेक करने के लिए किया जाता है। ए आई तकनीक की मदद से सॉइल की कमियों को पहचाना जा सके और उस मिट्टी में सुधार किया जा सके ताकि अच्छी फसल तैयार की जा सके। ए आई का इस्तेमाल मार्केटिंग के लिए भी किया जाता है, क्योंकि ए आई की मदद से डेटा को एनालाइज किया जाता है, जिसके कारण कंपनी को यह पता चलता है कि किस समय कौन से प्रोडक्ट की डिमांड बढ़ने वाली है। इसकी मदद से अंतरिक्ष की कठिन प्रॉब्लम्स को आसानी से सॉल्व किया जा सकता है। इसकी सहायता से हम ये जान सकते हैं कि अंतरिक्ष कैसे काम करता है और इसकी उत्पत्ति कैसे हुई थी। बैंकिंग के क्षेत्र में artificial intelligence का इस्तेमाल कस्टमर को अकाउंट और ट्रांजैक्शन की जानकारी देने के लिए किया जाता है। किसी भी व्यक्ति और कंपनी के लिए उसका डेटा ज्यादा महत्वपूर्ण होता है, इसलिए इसको सुरक्षित रखना भी जरूरी होता है ताकि हैकर्स से डेटा को बचाया जा सके।
आजकल बड़ी कंपनी में डेटा को सिक्योर रखने के लिए एआई का इस्तेमाल किया जाता है। मनोरंजन के क्षेत्र में भी एआई का इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि नेटफ्लिक्स और यूट्यूब, जिससे हमें वही प्रोग्राम दिखते हैं जो हम देखना पसंद करते हैं। ये थी artificial intelligence से रिलेटेड जानकारी जो मैं आपको देना चाहता था। मुझे यहाँ तक सुनने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगली ऐसी किसी वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।